नमस्ते। हिंदी की क्लास में Orbis School की तरफ से आपका फिर से स्वागत है। लास्ट क्लास में हमने व्यंजन व सीखा, उसके बाद में व्यंजन आता है शलगम का श। हम शलगम का श इसलिए बोलते हैं क्योंकि तीनों श साथ में आते हैं, उसका उच्चार अलग होता है, इसके लिए हम उसे ऐसे याद रखेंगे, शलगम का श, षटकोण का श एंड सांप का स, ऐसे याद करना है। ये लाइन में भी चार व्यंजन हैं और ये लाइन को हम बोलेंगे श की लाइन। वो सीखने से पहले हम पहले जो सीखे हैं वो व्यंजन का एक बार पुनरावर्तन कर देते हैं। क ख ग घ अंग, च छ ज झ य, ट ठ ड ढ ण, त थ द ध न, प फ ब भ म, य र ल व, शलगम का श और उसके बाद में आएगा षटकोण का श। और ये जो व्यंजन श की लाइन है वो सभी व्यंजनों को हम ऊष्म व्यंजन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ऊष्म व्यंजन। जैसे हमने य, र, ल, व ये चारों व्यंजनों को अंतस्थ व्यंजन बोला है, वैसे ये जो शलगम का श है उसकी लाइन में आने वाले चारों व्यंजन को हम ऊष्म व्यंजन बोलेंगे। तो चलो सीखते हैं व्यंजन श, उससे शुरू होने वाले शब्द और उसको लिखते कैसे हैं।
श श श से ठंडा ठंडा शरबत, श से शहनाई, श से शनिवार, श से शुक्रवार और श से शिशु। शिशु मतलब छोटा सा बेबी। श से शिक्षक और श से शिक्षिका, श से शंकर और श से शक्कर, श से शहद और श से शेर होता है, श से शीश और श से शीशा भी होता है। Now it's writing time.
In my skill book, we will practice writing Vyanjan Sh. On page number 9191, in the left side corner, first we will write today's date, that is 24.9.20, and then we will practice writing Vyanjan Sh. पहली और दूसरी लाइन के बीच में से शुरू करके एक छोटा सा गोला बनाना है जो पहली लाइन को टच करेगा। फिर वहाँ से एक आधा गोला बनाना है, एक छोटा सा कर्व जो दूसरी लाइन के थोड़ा सा नीचे तक जाएगा। फिर वहाँ से एक स्लांटिंग लाइन बनानी है जो कि तीसरी लाइन को टच करेगी। वापस एक बार बनाएंगे। पहली और दूसरी लाइन के बीच में से शुरू करके पहली लाइन को टच करते हुए एक छोटा सा गोला, फिर पीछे से एक कर्व बनाते हुए
दूसरी लाइन के थोड़ा सा नीचे जाना है, फिर वहाँ से स्लांटिंग लाइन बनानी है जो तीसरी लाइन को टच करेगी। फिर ये जो शेप बना उसके एग्जैक्टली बाजू में पहली और तीसरी लाइन के बीच में एक सीधा लाइन बनाना है। ये हो गया आपका व्यंजन श। और एक बार लिखेंगे, पहली और दूसरी लाइन के बीच में से छोटा सा कर्व बनाते हुए एक स्लांटिंग लाइन जो तीसरी लाइन को टच करेगी और पहली और तीसरी लाइन के बीच में एक सीधी लाइन और sleeping line on the first line. जैसे कि आपको पहले भी बताया है, हिंदी में जो भी अक्षरों के ऊपर ऐसे छोटा सा गोला और सर्कल दिखता है, ये स्लीपिंग लाइन उसे टच नहीं करती है। ये हो गया आपका व्यंजन श।
एक बार
ये दोनों लाइन में अच्छे से ट्रेसिंग प्रैक्टिस हो जाए फिर आप अपने आप लिखोगे। पहली और दूसरी लाइन के बीच में से शुरू करके पहली लाइन को टच करता हुआ एक छोटा सा गोला, फिर वहाँ से एक कर्व बनाते हुए दूसरी लाइन से थोड़ा सा नीचे जाते हुए फिर दूसरी लाइन और तीसरी लाइन के बीच में एक स्लांटिंग लाइन, फिर पहली और तीसरी लाइन के बीच में सीधी लाइन। और जो पहली लाइन पे आप स्लीपिंग लाइन बनाते हो वो ध्यान रहे सर्कल को टच ना करे। वापस एक बार लिखेंगे, पहली और दूसरी लाइन के बीच में से शुरू करके एक छोटा सा गोला कर्व बनाते हुए दूसरी लाइन से थोड़ा सा नीचे जाके वहाँ से एक स्लांटिंग लाइन जो तीसरी लाइन को टच करेगी, फिर पहली और तीसरी लाइन के बीच में एक सीधी लाइन और पहली लाइन पे एक स्लीपिंग लाइन बनाओगे जो ये सर्कल को टच नहीं करेगी। एक बार आपकी व्यंजन श लिखने की अच्छे से प्रैक्टिस हो जाए फिर हम जो लास्ट क्लास में व्यंजन सीखे हैं य र ल व, जो कि अंतस्थ व्यंजन है, उसको साथ में लिखने की प्रैक्टिस करेंगे। On page number eight seven eighty seven we will practice writing व्यंजन य र ल व। उसके लिए लेफ्ट साइड कॉर्नर में पहले आप डेट लिखोगे, फिर आप व्यंजन य, उसके बाद में व्यंजन र, उसके बाद में व्यंजन ल, उसके बाद में व्यंजन व लिखोगे। पहले आप सब य, फिर सब र, फिर सब ल, फिर सब व, वैसे नहीं लिखना है, आपको लाइन से लिखना है ताकि आपको ये चारों व्यंजन एक ही लाइन में अच्छे से याद रह जाए। ये चारों व्यंजन अंतस्थ व्यंजन है। य, र, ल, व। वापस लिखोगे य, र, ल, व। ऐसे ये पूरे पेज पे आपको य, र, ल, व लिखने की अच्छे से प्रैक्टिस करनी है।
मुझे आशा है बच्चों आपको व्यंजन श, जो कि शलगम का श होता है और उससे शुरू होने वाले शब्द और उसको लिखते कैसे हैं वो अच्छे से समझ में आया होगा। धन्यवाद।